नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका R R CAMPUS आपके अपने YouTube channel पर। मैं DIVYANSHU एक बार पुनः उपस्थित हूं आपके समक्ष। दैनिक समसामयिकी के तहत जो भी महत्वपूर्ण सवाल होंगे उन तमाम सवालों पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जिस भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं उन तमाम परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण साबित होने वाला है आपके लिए आज का सेशन। तो आइए सेशन को शुरू करते हैं। सभी को गुड मॉर्निंग, जय श्री राम, राधे राधे। चलिए आइए बिना समय गवाए सेशन को शुरू करते हैं। माता रानी का नाम लेकर देखते हैं पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है आपसे। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, अयोध्या में जो राम मंदिर का निर्माण हुआ है उसे किस शैली में बनाया गया है। हालांकि इस क्वेश्चन का जवाब हमने आपको कल के क्लास में दिया था, लेकिन एक बार और इसके बारे में कुछ डिटेल जानकारी यहाँ पर हम लोग अर्जित करेंगे। तो सबसे पहले इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर बी है, यानी कि नागर। जो भी आपको लग रहा है आंसर क्वेश्चन का नंबर के साथ आप आंसर उसका लिख सकते हैं। एक का जैसे बी है तो बी आप आंसर में लिख सकते हैं। नागर शैली बेसिकली ये जो है हिमालय, एक तरह से देखें तो हिमालय से लेकर हिमालय से लेकर विंध्य विंध्य श्रेणी तक के क्षेत्र में ये विस्तृत है, ठीक है। विंध्य श्रेणी तक के क्षेत्र में, विंध्य श्रेणी तक के क्षेत्र में ये विकसित है, मतलब ये प्रचलित है एक तरह से कह सकते हैं। और एक तरह से ये प्रचलित जो है वो उत्तर भारत में, ठीक है, उत्तर भारत में है ये। इसके बारे में और हम अभी एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे कि है क्या बेसिकली इस, इस मंदिर का ये जो शैली है इसको आप कैसे समझ सकते हैं। यहाँ पर बेसर शैली दी गई है, तो नागर और द्रविड़ इन दोनों को मिलाकर जिस शैली का निर्माण होता है वो है बेसर शैली, और द्रविड़ शैली जो है वो दक्षिण भारत की शैली है, ठीक है। दक्षिण भारत के बहुत सारे मंदिर आपको जो है वो द्रविड़ शैली में बने हुए मिलेंगे। दक्षिण भारत के मंदिर जो भी है द्रविड़ शैली में बने हुए मिलेंगे। ये नागर शैली में बना हुआ मंदिर है अपना अयोध्या मंदिर, जो राम मंदिर जिसकी प्राण प्रतिष्ठा, जिसका उद्घाटन हुआ है 22 तारीख को। अब नागर शैली की अगर कुछ और आपसे उदाहरण पूछ लिया जाए तो जगन्नाथ मंदिर जो है, जगन्नाथ मंदिर जो है, जगन्नाथ मंदिर जो कि कहाँ पे है, जगन्नाथ मंदिर जो कि पुरी में है, ठीक है, पुरी में है। ये भी जो है नागर शैली में बना हुआ है। अगर आपसे पूछ ली जाए खजुराहो, खजुराहो मंदिर, खजुराहो मंदिर जो है ये अगर आपसे पूछा जाए, खजुराहो मंदिर जो है ये मध्य प्रदेश में है, ये भी अपना किस में बना हुआ है, ये भी जो है नागर शैली में बना हुआ है। अभी हमने एक मंदिर के बारे में पढ़ा था जिसका नाम था कालाराम मंदिर, जिसका नाम क्या था, कालाराम मंदिर, ठीक है, कालाराम मंदिर। कालाराम मंदिर के बारे में हमने पढ़ा था। यहाँ से मोदी जी ने जो है प्राण प्रतिष्ठा के तहत एक ग्यारह दिन का विशेष अनुष्ठान शुरू किया था कालाराम मंदिर से, ठीक है। मैं एक बार अच्छे से लिख दे रहा हूँ, कालाराम मंदिर। और ये कालाराम मंदिर के बारे में हमने पढ़ा था, ये कहाँ पर है, ये महाराष्ट्र में है। और याद रखिएगा ये भी जो मंदिर है महाराष्ट्र में, ये भी किसमें बनी हुई है, नागर शैली में बनी हुई है। चलिए अब अयोध्या में निर्मित जो है इस मंदिर के बारे में हम लोग थोड़ा सा डिटेल जानने की कोशिश करेंगे। देखिए ये जो शीर्ष है ये आपको मतलब क्रमशः जो है थोड़ा सा जो है इसकी क्रमशः अगर आप देखेंगे तो इसकी मोटाई जो है वो शीर्ष तक जाते जाते कम होती मिलेगी, ठीक है। इसकी जो मोटाई है शीर्ष पर क्रमशः कम होती मिलेगी, क्रमशः जो है कम होती दिखेगी। ये नागर शैली की जो है सो विशेषता है, कम होती दिखेगी। ये शीर्ष आप देख रहे हैं धीरे धीरे कम होता जा रहा है। और इसमें प्रदक्षिणा पथ भी होता है, इसमें जो है प्रदक्षिणा पथ प्रदक्षिणा पथ भी होता है, ठीक है। ये देखिए भव्य अपना मंदिर। अब जो है इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, है क्या? तो ये जो टेंपल बना हुआ है 2.7 एकर्स में बना हुआ है, यानी 2.7 एकड़ में बना हुआ है। और महत्वपूर्ण चीजें क्या दी हुई है, तो संतावन हजार चार सौ स्क्वायर फीट में जो है ये पूरा बिल्टअप एरिया जो है वो संतावन हजार चार सौ स्क्वायर फीट में है। ये जो आप देख रहे हैं ये द हिंदू न्यूज़पेपर की कटिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। द हिंदू न्यूज़पेपर की कटिंग कल के न्यूज़पेपर में आई थी, मैं उसी को यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको। और इसकी जो है एस्टिमेट, एस्टिमेट जो है वो कितना खर्च हुआ है, तो लगभग जो है 1800 करोड़ इसका जो है कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट आया है अभी तक 1800 करोड़। अब क्या ये 1800 करोड़ सरकार लगाएगी? तो नहीं, सरकार 1800 करोड़ क्यों लगाएगी, बहुत सारे ट्रस्ट हैं। तो 3500 करोड़ यहाँ पर देख रहे होंगे, 3500 करोड़ जो है donation collected by Ayodhya Ram temple. जब डिसीजन आया था उसी समय से जो है बहुत सारे जो ट्रस्टी हैं वो लोग इसमें अपना डोनेशन दे रहे थे, तो 3500 करोड़ जो है इसमें डोनेशन आया, लेकिन खर्च जो है वो 1800 करोड़ है। कहीं कहीं आपको जो है 3600 करोड़ लिखा मिल सकता है, लेकिन ये मोटा मोटी मैं आपको द हिंदू आर्टिकल से, द हिंदू के जो न्यूज़पेपर में आया था मैं उससे आपको बता रहा हूँ। अब जो बाकी का पैसा है उसका क्या करेगी सरकार, तो मेंटेनेंस में भी बहुत बड़ी मात्रा में रकम खर्च होगी, तो इन्हीं पैसों से जो है खर्च किया जाएगा। इसमें जो है तीन फ्लोर का ये मंदिर बना हुआ है और 12 गेट हैं इस टेम्पल में। 360 फीट जो है वो लेंथ है इस मंदिर की और 235 फीट जो है विड्थ है, यानी कि चौड़ाई है, और 161 हाइट है इसका, जो टेम्पल की हाइट जो वो 161 फीट है। अब जो मंदिर है, मंदिर परिसर की हमने बात की, 1800 करोड़ लगा, उसके आसपास के क्षेत्र को भी बहुत अच्छे से विकसित किया गया था, ठीक है। तो मंदिर के जो आसपास के क्षेत्र को विकसित करने में जो खर्च हुआ था वो तीस दशमलव नौ तीन crore project cost for facade beautification work on Rampath. Rampath वगैरह आपने देखा होगा न्यूज में, रामपथ वगैरह जो बनाए गए थे उसमें तीस दशमलव नौ तीन करोड़ यानी कि लगभग इकतीस करोड़ उसमें खर्च हुआ है। इसके बावजूद पैसा जो है काफी बचा हुआ हम लोगों के पास। तो जितनी जानकारी थी लगभग आपको जो है ये सारी चीजें बस एक दो बार देख लेनी है ताकि चीजें आपको लंबे समय तक याद रहे। मैं एक बार हट जा रहा हूं, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो इन सारी चीजों का ले सकते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल बताया कौन कौन सी जो है और नागर शैली में बनी हुई है। जगन्नाथ मंदिर है अपना जो पुरी में है, इसके अलावा हमने खजुराहो को देखा, इसके अलावा जो कालाराम मंदिर है उसके बारे में भी हमने देखा। तो ये सारी चीजें आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट और भी एग्जाम्पल्स हैं वो आप देख लेंगे। अब ये अयोध्या में क्या कैसे कैसे क्या क्या चीजें हुई है यहाँ पर आपको दी गई है। 1528 में बाबर ने जो है सो मस्जिद निर्माण करवाया था। हिंदू ये हिंदू मानते हैं कि मंदिर ध्वस्त कर बनाई गई थी इस मस्जिद को। 1528 में ये घटना हुई थी। पंद्रह में जो है विवादित स्थल पर पहली सांप्रदायिक हिंसा की घटना हुई थी। पहले आपको पता है यहाँ पर मंदिर हुआ करती थी और इसको जो है ध्वस्त करके ऐसा माना जा रहा है कि 1528 में आपको पता है 1526 में जो है पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। 1528 में बाबर थे और बाबर ही पानीपत का जो है प्रथम युद्ध जीता था। उसी समय से ये घटना चलती आ रही है। अठारह सौ उनसठ में अंग्रेजों ने हिंदुओं और मुस्लिमों के लिए दीवार खड़ी कर अलग अलग जो है सो पूजा स्थल के रूप में इस जगह को विकसित कर दिया था।
उन्नीस सौ उनचास में देखेंगे तो मंदिर के अंदर जो है दिखी भगवान राम की प्रतिमा, सरकार ने बंद कराए दरवाजे। यहाँ पर ये सारी चीजें डिटेल में आप जो है वीडियो को रोक के इन चीजों को पढ़ लेंगे। 1950 में जो है फैदाबाद, फैजाबाद कोर्ट में रामलला की पूजा करने और मूर्ति रखने के लिए याचिकाएं दाखिल की गई 1950 में। उन्नीस सौ उनसठ में हम क्या देखते हैं कि निर्मोही अखाड़ा ने तीसरी बार जो है इस पर केस दर्ज कर दिया। कब? उन्नीस सौ उनसठ में। 1961 में क्या हुआ था तो यूपी सुन्नी वक्फ बोर्ड ने परिसर पर कब्जा, परिसर पर जो है कब्जे, मूर्ति हटाने और दाखिल की याचिका, ये 1961 की घटना है। 1986 में क्या हुआ था तो विवादित परिसर खोलने और हिंदुओं को पूजा की इजाजत जिला जज ने दी थी। 1986 की ये बात की जा रही है, जिला जज ने हिंदुओं को पूजा करने की इजाजत दे दी थी। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बिरानवे में, उन्नीस सौ बिरानवे में देखिए क्या हुआ था, यहाँ पर जो है बाबरी बंगा ध्वस्त जो है दंग, करीब 2000 लोगों की इस समय जान गई थी, दंगा हो गया था उन्नीस सौ बिरानवे में। फिर 2001 में हम देख पा रहे हैं कि सोशल जज, जो स्पेशल जज थे, सोशल नहीं स्पेशल जज जो थे, इन्होंने आडवाणी समेत 13 नेताओं पर जो है साजिश लगाया। साजिश जो लगा हुआ था, इन साजिशों को जो है आरोप को हटाया 2001 में। 2002 में फिर से क्या हुई तो यहाँ पर देख रहे हैं साबरमती एक्सप्रेस में सवार जो है तो कार सेवकों पर हमला किया गया और इसमें भी जो है दंगों में लगभग 2000 लोग मारे गए थे। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं हिस्ट्री काफी लंबा चलते आ रहा था, आसान नहीं था यहाँ पे मंदिर बनाना। बावजूद इसके जो है सो हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है, न्यायपालिका है, उसने निर्णय दिया कि मंदिर यहीं पे बनना चाहिए। और भी जो चीजें हैं वो देख लेंगे। 16 अक्टूबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पूरी और फैसला इसको जो है सुरक्षित रख लिया गया था। तो ये चीजें एक बार आप अच्छे से पढ़ लेंगे। ये मंदिर यहाँ पे दिख रहा है आपको, इसको जो है इन सारी चीजों को एक बार आप अच्छे से देख लेंगे। और हालांकि विड्थ वगैरह आपको पिछले स्लाइड में बता दी गई है, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो राम मंदिर से जो भी इंपॉर्टेंट सवाल बन सकते थे वो आपको करवा दिया गया। वैसे मैं कोशिश करूंगा कि इससे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उसकी मैं सीरीज लेकर आपके समक्ष आऊं। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में चर्चित तमिल उपन्यास, क्या नाम है इसका, कन्वर्सेशन विद औरंगजेब, इसका जो है अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है। ये उपन्यास जो किस भाषा में लिखी गई है तो तमिल भाषा में। औरंगजेब जो है, ये औरंगजेब, औरंगजेब कौन थे, औरंगजेब कौन थे, औरंगजेब जो है, औरंगजेब इतिहास में बड़े ही मतलब क्रूर शासक के रूप में इन्हें जाना जाता है। जिंदा पीर इन्हें बोला जाता था, इन्हें जो है जिंदा पीर बोला जाता था, ध्यान रखिएगा। तो इन्हीं के नाम पर तमिल भाषा में एक पुस्तक है जिसका नाम है कन्वर्सेशन विथ, कन्वर्सेशन विथ औरंगजेब। इसका जो है हाल ही में अंग्रेजी में अनुवाद कर दिया गया है। इसकी अगर सही आंसर की बात कर ली जाए तो नंदिनी दास नहीं, यहाँ पे होना चाहिए था नंदिनी कृष्णन, ठीक है, नंदिनी कृष्णन जो है, नंदिनी कृष्णन इसका सही आंसर है। कभी कभार जो है टाइपिंग वाले भैया से भूल चूक हो जाती है, हालांकि इस चीज़ को मैंने सुधरवाया था, लेकिन बावजूद इसके भूल चूक हो जाती है। सबकी अपनी अपनी ज़िंदगी है, अपनी अपनी लिबर्टी है, क्या किया जाए, है ना। चलिए ऑल राइट, इसका जो सही जवाब है वो है नंदिनी कृष्णन।
चलिए, नंदिनी कृष्णन इसका सही जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इस वर्ष जो है गणतंत्र दिवस समारोह के हिस्से के रूप में भारत पर्व भारत पर्व जो है 2024 इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। भारत पर्व का आयोजन जो है वो कहाँ पे किया जाएगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो गणतंत्र दिवस जो होता है आपको पता है बहुत बड़ी मात्रा में बहुत अच्छा जो है परेड होता है। हमारे जो भी लड़ाकू विमान वगैरह हैं, जो भी नई नई चीज़ें शामिल होती है, हमारी भारतीय सेनाओं के द्वारा बहुत सारे करतब दिखाए जाते हैं। तो उसी के तौर पर जो है भारत पर्व का आयोजन किया जाता है। पूरे मतलब ये सबसे पहले इसका आंसर जानिए कि ये जो है लाल किला में इसका आयोजन किया जा रहा है इस बार भारत पर्व का, और ये चलता है लगभग एक आध सप्ताह का ये चलता है ये भारत पर्व, और इसमें जो है तरह तरह की चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें जो है बिकती है, बहुत चीज़ों की प्रदर्शनी लगाई जाती है। तो गणतंत्र दिवस समारोह के हिस्से के रूप में भारत पर्व 2024 का आयोजन अगर पूछ लिया जाए तो लाल किला में इसका आयोजन किया जाएगा। बाकी मुख्य अतिथि कौन होंगे और इसके बारे में डिटेल जानकारी हम छब्बीस जनवरी को आयोजन हो जाएगा, उसके बाद पढ़ेंगे। ठीक है, बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास खंजर भारत और किस देश के बीच की संयुक्त अभ्यास है? ये जो खंजर अभ्यास है ये किसके किसके साथ करता है, भारत और किस देश के बीच में होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। हालांकि युद्ध अभ्यास के बारे में हमने जो है एग्जाम कैप्सूल के तहत आपको बहुत सारे युद्ध अभ्यास रटवाया है, बहुत सारे युद्ध अभ्यास हमने आपको नोट करवाया है। तो खंजर के बारे में अगर पूछ लिया जाए तो खंजर जो है वो किर्गिस्तान के साथ भारत करता है। खंजर जो युद्ध अभ्यास होता है वो किर्गिस्तान के साथ होता है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल जानेंगे कि भारत किर्गिस्तान संयुक्त सेना अभ्यास खंजर जो है special training school Bakloh Himachal Pradesh में इस बार आयोजन किया जा रहा है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर, ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि खंजर ये अब थोड़ा सा क्योंकि एग्जामिनेशन में नेचर चेंज हो रहा है क्वेश्चन का, तो आपसे पूछा जा सकता है कि वर्ष 2024 का जो आयोजन है वो कहां पर किया गया है, तो जवाब क्या हो जाएगा, तो हिमाचल प्रदेश जवाब हो जाएगा। अभ्यास के ग्यारहवें संस्करण में भारतीय सेना पैराशूट रेजी, रेजिमेंट विशेष बल और किर्गिस्तान सेना स्कॉर्पियन ब्रिगेड दोनों के 20 कर्मियों की एक टुकड़ी शामिल है। आपको पता है, मैंने बताया था कि इस तरह का जो भी अभ्यास होता है उस अभ्यास का मेन उद्देश्य यही होता है कि दोनों सेनाओं को जो है, दोनों सेनाओं को जो है प्रैक्टिस करवाया जा सके, ताकि इस तरह की कोई भी युद्ध हो तो दोनों सेना जो है सशक्त रहें, तैयार रहें उस चीज के लिए, है ना। चलिए, तो इस अभ्यास का जो उद्देश्य है वो संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अध्याय सेवन के तहत निर्मित क्षेत्र और पर्वतीय भूभाग पर ध्यान केंद्रित करने के साथ आतंकवाद और विशेष बल संचालन में अनुभव, अनुभवों का जो है सो आदान प्रदान करना। जैसा कि मैंने आपको बताया, बताया कि बहुत सारे अनुभव, बहुत सारे जो एक्सपीरियंस हैं उनकी शेयरिंग होती है। चलिए, ऑल राइट, चलिए चलिए साथ साथ आप लोग जवाब देते चलेंगे, जो भी आंसर होगा आपको जो भी लग रहा है आंसर होगा। तो यहाँ पर एक बार हम लोग किर्गिस्तान, चूंकि किर्गिस्तान इसका आंसर है तो किर्गिस्तान को एक बार हमने मैप में देखने की कोशिश करेंगे हम लोग। किर्गिस्तान के आसपास की कंट्री कौन सी, सबसे पहले इसकी आप राजधानी नोट करेंगे। मैंने आपको बताया था कि अब जो भी हम लोग कंट्री, जिस भी कंट्री के बारे में पढ़ेंगे उसको मैप में एक बार देखते चलेंगे और उसकी राजधानी को नोट करते चलेंगे ताकि आप पर एक बार में बर्डन ना आए। तो किर्गिस्तान की राजधानी क्या है? बिश्केक है। अब इसके आसपास की देश को देखेंगे तो कजाकिस्तान है, नीचे आप देख पा रहे होंगे चाइना है है ना? यहाँ पे देखिए ताजिकिस्तान है ताजिकिस्तान है यहाँ पर यहाँ पर देखिए उज्बेकिस्तान है। तो सारे आसपास की जगह को हमने देख लिया, किर्गिस्तान की राजधानी भी हमने देख लिया, बिश्केक है इसकी राजधानी, जिसके साथ हम लोगों ने अभ्यास किया कौन सा? खंजर, ठीक है? खंजर अभ्यास हमने इसके साथ किया। चलिए एक एक अभ्यास आपसे मैं पूछ रहा हूं, साइक्लोन। साइक्लोन जो है किसके साथ अभ्यास होने वाला है, भारत और किस देश के बीच ये अभ्यास होने वाला है? आपके लिए होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में आप हमें जरूर बताएंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में आई सूचना अनुसार बीसीसीआई पुरस्कारों में वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर के रूप में किन्हें चुना गया है? सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का जो खिताब है, इस खिताब से किसे सम्मानित किया जाएगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। मैं आपको हिंट दे रहा हूं, इस प्रश्न का जो आंसर है वो सबसे युवा प्लेयर है, ठीक है, सबसे युवा प्लेयर है, युवा खिलाड़ी हैं। और ये युवा खिलाड़ी किस रूप में है? तो सबसे युवा खिलाड़ी हैं जो क्रिकेट के तीनों प्रारूप में इन्होंने शतक लगाया है। क्रिकेट के क्रिकेट के तीनों प्रारूप में इन्होंने शतक लगाया है। और तीनों प्रारूप कहने का मतलब, तीनों प्रारूप कहने का मतलब यानी कि टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी, ठीक है। इन तीनों प्रारूप में शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज ये बन चुके हैं। इन्हें जो है बीसीसीआई के द्वारा वर्ष का सर्वश्रेष्ठ जो है पुरस्कार दिया जाएगा। इसके अगर सही आंसर की बात कर लें, आप लोगों ने गेस तो कर ही लिया होगा, इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर डी यानी कि शुभमन गिल है, ठीक है। शुभमन गिल इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जानते हैं इनके बारे में थोड़ा सा और डिटेल इस पुरस्कार के बारे में। तो पुरस्कार समारोह जो है भारत और इंग्लैंड के बीच पहले टेस्ट जो होने वाला है हैदराबाद में, उसमें मतलब पहले टेस्ट जो होने वाला है उससे पहले हैदराबाद में इसका आयोजन किया जाएगा, ये जो पुरस्कार वितरण किया जाएगा। इसके अलावा जो है गिल के लिए 2023 का सीजन शानदार रहा है। वह वनडे में सबसे तेज 2000 रन का आंकड़ा पार करने वाले बल्लेबाज बन गए और आईसीसी वनडे बल्लेबाजी में नंबर वन रैंक हासिल किया है। यहां पर एक क्वेश्चन देखिए, यहां पर क्या निकल के आ रहा है आपके सामने कि सबसे तेज वनडे में 2000 रन किसका है? तो सबसे युवा बल्लेबाज जिन्होंने तीनों प्रारूपों में शतक लगाया शुभमन गिल, उन्हीं का नाम आपको याद रहेगा। ये आप इंपॉर्टेंट है, इस चीज को रट लीजिए क्योंकि बीपीएससी तक में इससे सवाल पूछा जाता है। बीपीएससी में भी सबसे तेज 4000 रन टी ट्वेंटी में किसने बनाया, इसके बारे में पूछा जा चुका है सवाल। तो वनडे एग्जामिनेशन में जाहिर सी बात है ये सारा पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए ऑल राइट, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला जो पॉइंट है वो 2019 के बाद पहली बार हो रहे बीसीसीआई पुरस्कार में रवि शास्त्री, जो कि पहले कोच हुआ करते थे भारतीय क्रिकेट टीम के पुरुष वर्ग के, तो इन्हें जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। रवि शास्त्री को जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान से सम्मानित किया जाएगा और शुभमन गिल को जो है वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में सम्मानित किया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, हाल ही में आई खबर के अनुसार डब्ल्यूएचओ द्वारा मलेरिया मुक्त देश के रूप में प्रमाणन पाने वाला तीसरी अफ्रीकी देश कौन सी है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसकी अगर सही आंसर की आपसे बात कर ली जाए, तीसरा जो अफ्रीकी देश है वो है कोबो वर्डे, ठीक है, ये देश का नाम इस तरह होगा, कोबो वर्डे। एक्चुअली हुआ क्या है कि जिसमें करेक्शन मैंने करवाया था वो पीपीटी ना लगाकर यहाँ पर जो है जिसमें मिस्टेक रह गया था वो पीपीटी लगा दिया, हालांकि बहुत माइनर सा मिस्टेक है। कोबो वर्डे जो है, कोबो वर्डे यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, कोबो वर्डे। ये अफ्रीकी देश है और तीसरा अफ्रीकी देश है जिसे मलेरिया मुक्त घोषित किया गया। अब एक बार हम लोग इसे मैप में भी देख लेंगे। सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए कि इससे पहले किन किन देशों को दिया जा चुका है। तो मॉरिशस और अल्जीरिया, इन दोनों को जो है मलेरिया मुक्त घोषित किया जा चुका है। इसके बाद जो है कोबो वर्डे को यह प्रमाण मिला है और किसके द्वारा मिला है तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मिला है। और डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस घेब्रिसम घेब्रियसस जो है ये मलेरिया को खत्म करने में कोबो वर्डे की प्रतिबद्धता, लचीलेपन और रणनीतिक सार्वजनिक स्वास्थ्य योजना की सराहना इनके द्वारा की गई है। अब जो है मलेरिया होता कैसे है तो मलेरिया एक ऐसी बीमारी है जिससे इंसान कई सालों से लड़ रहा है। आपको पता है ये जो है किसके कारण होता है तो प्रोटोजोआ के कारण होता है, ठीक है। हालांकि इसमें कहीं ना कहीं दी गई होगी, देखिए यहाँ पे छोटा प्रोटोजोआ है, यहाँ पे लिखा गया है प्रोटोजोआ है। और मलेरिया एक संक्रामक रोग है जो मच्छरों द्वारा फैला है जिससे मनुष्य प्रभावित होते हैं। इसकी पहचान बुखार, थकावट, उल्टी और सिरदर्द जैसे लक्षणों के आधार पर किया जाता है। प्लाज्मोडियम नाम है, प्लाज्मोडियम एक नाम है मलेरिया से संबंधित, इसे आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और ये जो मलेरिया है मादा मच्छर के काटने से होता है, ठीक है, मादा मच्छर के काटने से होता है, ध्यान रखिएगा। नर तो ऐसे ही, चाहे किसी भी वर्ग के हों, नर तो ऐसे ही डरपोक टाइप के होते हैं, है ना। चलिए जोक सपाट, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए, कोबो वार्डे जो है ये यहाँ पर छोटा सा देश है। अब ये क्यों दिखाया गया है यहाँ पर, ये अफ्रीकन कंट्री है, आपको पता है, इसके आसपास इस जगह पे ये देश है कोबो वर्डे, इसके आसपास देख रहे होंगे आप माली वगैरह है, ठीक है, सारी जगह है ये सब आपने पापुआ न्यू गिनी वगैरह ये सारी चीजें आपने अल्जीरिया वगैरह ये मैप में आपने देखा होगा। अफ्रीकन कंट्री को तो आप भली भांति देख रहे होंगे। कोबो वर्डे जो है यहाँ पे है, इससे थोड़ा सा दूर पे है और बहुत छोटी सी कंट्री है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज को, यहाँ पे देख लीजिए आप मैप में अच्छे से एक बार। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक यहाँ पे तेईस होना चाहिए, फिर से वही मिस्टेक यहाँ पे हुआ है, तेईस, प्रत्येक तेईस जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के जन्म वर्षगांठ के रूप में मनाया जाता है। वर्ष 2024 में नेताजी की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? चलिए, नेताजी यानी सुभाष चंद्र बोस की बात की जा रही है, सुभाष चंद्र बोस की बात की जा रही है, सुभाष चंद्र बोस की बात की जा रही है। और सुभाष चंद्र बोस के बारे में थोड़ा सा आप लोग जान लीजिए, ये जो है 1938 में कांग्रेस के अध्यक्ष पद के चुनाव इन्होंने जीता था, कांग्रेस के अध्यक्ष पद के चुनाव ये जीत गए थे, अध्यक्ष पद के चुनाव इन्होंने जीता था। और मैं कुछ बोलते जा रहा हूं, अगर आप नोट करना चाहें तो कर सकते हैं। 1938 में जब ये जीते थे तो उसके बाद फिर से उन्नीस सौ उनचालीस में जो चुनाव हुआ था, इसमें भी जो गांधी जी द्वारा समर्थित कैंडिडेट थे पट्टाभी सीतारमैया, ये नोट कर लीजिए आप, पट्टाभी सीतारमैया गांधी जी ने उनका समर्थन किया था। उनके खिलाफ भी सुभाष चंद्र बोस जो है उन्नीस सौ उनचालीस में चुनाव जीत गए थे, लेकिन गांधी जी के नाखुश होने के कारण उन्होंने जो है कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया और जाकर फॉरवर्ड ब्लॉक, ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ अड़तीस और उन्नीस सौ उनचालीस, ये दोनों आप याद रखिएगा। 1938 और उन्नीस सौ उनचालीस अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 1938 जो है ये नाम भी कई बार पूछा जा सकता है, तो हरिपुरा नाम याद रखिएगा, हरिपुरा, हरिपुरा अधिवेशन था ये, ठीक है, हरिपुरा अधिवेशन था। अब चूंकि दो हज़ार, ये उन्नीस सौ उनचालीस में पट्टाभी सीतारमैया को जो है समर्थन किया था गांधी जी ने, उसके बाद जो है गांधी जी जब नाखुश थे, वैचारिक मतभेद कुछ हो गया था सुभाष चंद्र बोस के चुनाव जीतने के कारण, तो उसके बाद जो है जब सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया था, तत्पश्चात राजेंद्र प्रसाद को जो है उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। ठीक है, ये सारी चीजें आप याद रखिएगा। उन्नीस सौ उनचालीस में जो है किसे नियुक्त किया गया था, तो राजेंद्र प्रसाद को नियुक्त किया गया था, है ना। और इसके बाद जो है नया दल इन्होंने बनाया था उन्नीस सौ उनचालीस के बाद, द फॉरवर्ड ब्लॉक, और उसी समय इन्होंने नारा दिया था दिल्ली चलो। ठीक है, ये नारा भी बहुत फेमस है, दिल्ली चलो का नारा किसके द्वारा दिया गया था, तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। आते हैं इसके आंसर पे, तो कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है, तो ये एक सौ सत्ताईसवीं वर्षगांठ मनाई गई है, एक सौ सत्ताईसवीं वर्षगांठ है। यहाँ पर आप जन्म देख पा रहे होंगे, तेईस जनवरी उन्नीस सौ सतासी को, अठारह सौ सतासी माफ कीजिएगा, अठारह सौ सतासी को, और इनका जो देहांत हुआ था वो 18 अगस्त 1945 को इनकी देहांत हुई थी। और इनका एक बहुत ही फेमस नारा है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। चलिए, तो महत्वपूर्ण जानकारी थी जो सुभाष चंद्र बोस के बारे में आपको पता होना चाहिए। और प्रत्येक 23 जनवरी को अगर आपसे पूछा जाए इसकी शुरुआत कब हुई है, तो 2021 में घोषणा की गई थी कि 23 जनवरी को जो है वो हम पराक्रम दिवस के रूप में मनाएंगे। ठीक है, 2021 से इसकी शुरुआत हुई थी, ये आप नोट कर लीजिएगा, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। 23 जनवरी को संस्कृति मंत्रालय ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को हर साल पराक्रम दिवस के रूप में घोषित किया है। कब से घोषित किया है, तो 2021 इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लेंगे। और एक राजपत्र अधिसूचना में मंत्रालय ने दावा किया कि निर्णय राष्ट्र के लिए नेताजी की अदम्य भावना और देखिए मनाया क्यों जाता है, तो नेताजी की जो अदम्य साहस थी, उनका जो अदम्य जो भावना था, अदम्य जो सद्भावना थी, देश के राष्ट्र के प्रति जो उनकी प्रतिबद्धता थी, उसको याद करने के लिए प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और इस वर्ष स्वतंत्रता सेनानी के जन्म की एक सौ सत्ताईसवीं वर्षगांठ है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण जानकारी है, निश्चित तौर पर आप याद रखिएगा इन चीजों को। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। अगर आप भी RR CAMPUS के साथ जुड़ना चाहते हैं तो मौका है आपके पास बिहार की सबसे बड़ी टीम के साथ पढ़ने का। आप जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, railway, SSC, banking, Bihar SI, Bihar सचिवालय, सीईटी, सारे चीजों का संपूर्ण रूप में एक जगह जो है संपूर्ण रूप से एक जगह तैयारी करने का आपको अवसर देता है RR CAMPUS. यहाँ पर फ्री डेमो क्लासेस भी आपको दी जा रही है। ऐसा नहीं है कि आप आएंगे और पहले ही दिन आपको एडमिशन लेने बोल दिया जाएगा।
आप जो है डेमो क्लासेस करिए, अगर आप संतुष्ट होते हैं तभी आप हमारे साथ आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। और मछुआ टोली और बोरिंग रोड के बाद मुसल्लापुर हाट में भी हमारा एक सेंटर खुलने वाला है, ऑलमोस्ट सारी फॉर्मेलिटीज हो गई है। और विशेष जानकारी के लिए कुछ नंबर दिए गए हैं, इस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जो लोग पटना में हैं, दिए गए एड्रेस पे हमसे आकर मिल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नाम यानी कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, ठीक है, गुट निरपेक्ष, यहाँ पर जो है इसका मतलब क्या है, गुट निरपेक्ष, गुट निरपेक्ष, गुट निरपेक्ष की नीति, गुट निरपेक्ष की नीति की बात की जा रही है। नाम यानी नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो है इसकी बात की जा रही है। और इस शिखर सम्मेलन जो है ये हाल ही में यानी कि इस बार जो है इस, ये इसकी शुरुआत कहाँ पे हुई है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसके अगर सही आंसर की बात कर ली जाए तो कंपाला इसका सही जवाब हो जाएगा। कंपाला है कहाँ पे? युगांडा में, ठीक है। कंपाला कहाँ पे है? युगांडा में है। और नाम शिखर सम्मेलन यानी नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो है गुट निरपेक्ष की नीति, ये गुट निरपेक्ष की नीति कब से ये आई है, मतलब कब से ये चर्चा में है? तो आपको पता है शीत युद्ध हुआ था। आप जब विश्व इतिहास पढ़ेंगे तो उसमें शीत युद्ध के बारे में पढ़ेंगे। शीत युद्ध में क्या था, तो एक तरफ सोवियत संघ था, ठीक है, एक तरफ सोवियत संघ था और दूसरी तरफ अमेरिकी देश वगैरह थी। तो मुख्यतः सोवियत संघ और अमेरिका जो है यही माना जाता है, मोटा मोटी समझने के तौर पर आप समझ सकते हैं, बाकी विश्व इतिहास में आप डिटेल में पढ़ेंगे। तो सारे देश को बोला जा रहा था कि या तो आप इस साइड रहिए या इस साइड रहिए। तो कुछ देश थे, उसमें से एक अपना भारत भी था, जिन्होंने गुट निरपेक्ष की नीति अपनाई, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो है ये बोला गया था कि ना हम इस साइड रहेंगे ना इस साइड रहेंगे, हम दोनों में से किसी गुट की तरफ ना रहकर बीच बीच का रास्ता अपनाएंगे, है ना। चलिए ऑलराइट, बढ़ते हैं इसके बारे में और डिटेल जानेंगे। तो गुट निरपेक्ष आंदोलन जो है एनएएम 120 देशों का एक मंच है जो औपचारिक रूप से किसी भी प्रमुख शक्ति गुट के साथ या उसके खिलाफ गठबंधन नहीं करता। ना ही, अब देखिए, ना ही हम अमेरिका के साथ हैं, ना ही हम रूस के साथ हैं। इस तरह ना ही हम रूस के खिलाफ हैं, ना ही हम अमेरिका के खिलाफ हैं, ठीक है। तो मोटा मोटी बीच बीच का रास्ता अपनाया था। और इसकी स्थापना जो है शीत युद्ध के टकराव के संदर्भ में, ठीक है, संदर्भ में विकासशील देशों के हितों को आगे बढ़ाने की दृष्टि से की गई थी, है ना। चलिए यहां पर आप देख पा रहे होंगे युगांडा, ठीक है, युगांडा को मैप में एक बार आप देख लीजिए और आसपास की जो भी कंट्रीज है उनको भी आप एक बार देख लेंगे। यहाँ पे कौन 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 सा आपको ऊपर यूरोप लिखा दिख रहा होगा, ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ओशियन यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इंडियन ओशियन यानी कि हिंद महासागर यहाँ पे आपको लिखा दिख रहा होगा, युगांडा देखिए यहाँ पे है, है ना। चलिए, और कंपाला देखिए जहाँ पे आयोजन हुआ है एनएम का, ये कंपाला यहाँ पे आपको दिख रहा है, कंपाला इस जगह पे है। सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से रिलेट करके देख लेंगे। इन सारी चीज़ों को एक साइड आपको अरेबियन सी दिख रहा है यानी कि अरब सागर है, और इस साइड इंडियन ओशियन है, और यहाँ पे साउथ अटलांटिक ओशियन है, और यहाँ पे हमने क्या देखा था, नॉर्थ अटलांटिक ओशियन। तो आसपास बहुत सारी कंट्री है। ये पूरा अफ्रीका का मैप है, आप देख पा रहे होंगे अफ्रीका के मैप में ये बिल्कुल छोटा सा जगह है जहाँ पे युगांडा है और यहाँ पर और सारी कंट्रीज है, माली वगैरह, ठीक है। चलिए, तो मैप में एक बार इस चीज को आप अपने एटलस में आज खोल कर देखेंगे। ये मिडिल ईस्ट की कंट्रीज वगैरह यहाँ पे, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से गुजरा हुआ है, साढ़े तेईस डिग्री जिसे आप बोलते हैं कर्क रेखा।
चलिए, अब जो है एग्ज़ाम कैप्सूल के तहत महत्वपूर्ण उत्सव और त्यौहार के बारे में आज हम पढ़ने वाले थे। जानते हैं कौन कौन सा और कितना आपको याद है। बिहू को उत्सव जो है 2023 कहाँ पे मनाया गया है? तो अरुणाचल प्रदेश में। अगर बिहू पूछा जाए, बिहू के बारे में अगर पूछा जाए आपसे, बिहू के बारे में पूछा जाए तो बिहू हो जाएगा असम। ये ये यहाँ पे ये चीज तो लिखा हुआ बिहू कुह के साथ आप असम नोट कर लेंगे, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है, आपको एग्जामिनर एग्जाम में तंग कर सकता है, ठीक है। चलिए, पहला जनजातीय खेल महोत्सव भुवनेश्वर ओडिशा में हुआ था। बिस्ता विस्ता विशस्ता महोत्सव 2023 और लेवेंडर महोत्सव ये जम्मू कश्मीर में हुआ था, ठीक है। मोनलम चेनमो महोत्सव ये जो है लेह लद्दाख में हुआ था, मोनलम चेनलो। माता खीर भवानी मेला ये जम्मू कश्मीर में मैंने आपको बताया भी है, माता खीर भवानी मेला जो है वो जम्मू कश्मीर में ये लगा था। इसके अलावा बाजरा महोत्सव 2023 उत्तराखंड में, ये भी आपको बता रखा है मैंने। थावे महोत्सव तो कल के क्लास में भी मैंने आपको रिवीजन करवाया, गोपालगंज बिहार में थावे महोत्सव। हॉर्नबिल के बारे में कई बार हमारी चर्चा हो चुकी है, नागालैंड हॉर्नबिल के बारे में। वहीं अगर पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव पूछा जाए तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ये आप नोट कर लीजिए। पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव जो है नौवां हुआ है इस बार, कहाँ पे? तो अरुणाचल प्रदेश में। गाई यात्रा नेपाल के बारे में कई बार हमारी चर्चा हो चुकी है, गाई यात्रा नेपाल में, ठीक है। बंगल बंगस वैली फेस्टिवल 2023 जम्मू कश्मीर में। नुआखाई त्योहार जो है, बिहार मेला, ये सारी चीजें उड़ीसा में। बिहार मेला इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि बिहार मेला आपके मन में आ सकता है कि बिहार में हुआ होगा, लेकिन नहीं, बिहार मेला उड़ीसा में और नुआखाई त्योहार भी उड़ीसा में। नदी उत्सव कहाँ पे मनाया जाता है ये भी मैंने आपको बताया है, दिल्ली में। वहीं पूछा जाए लाइट हाउस सक्सी उत्सव 2023 और चिखल कालो उत्सव जो है गोवा में। इसके अलावा पर्पल उत्सव के बारे में हमने पढ़ा है, पर्पल उत्सव के बारे में हमने पढ़ा, प्रत्येक वर्ष जनवरी में मनाया जाता है, ये भी कहाँ पे मनाया जाता है? गोवा में। आदि पेरुक्कू उत्सव जो है ये तमिलनाडु में मनाया जाता है, आदि पेरुक्कू उत्सव तमिलनाडु में मनाया जाता है। दसवां कलिंगा साहित्य महोत्सव जो है उड़ीसा में मनाया जाता है। राष्ट्रीय गीता महोत्सव कुरुक्षेत्र हरियाणा में मनाया गया है। बन्नी उत्सव के बारे में अगर पूछा जाए तो बन्नी उत्सव जो है आंध्र प्रदेश में। नौवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव अभी हमने आपसे कल के ही क्लास में डिस्कस किया था कि हरियाणा में हुआ है विज्ञान महोत्सव का आयोजन इस बार। और मेरा होचोंगवा उत्सव जो है ये इस बार मणिपुर में हुआ है। एंथेरियम महोत्सव 2023 मिजोरम, ठीक है। ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, एक बार अच्छे से आप देख लेंगे। वहीं अगर बात कर लीजिए प्रीवियस डे क्वेश्चन जो आपको दिया गया था, आगामी 2028 ओलंपिक जो होगा लॉस एंजल एंजल्स में, यहाँ से आप इस चीज को भी ध्यान रखिएगा, लॉस एंजल्स में इसका आयोजन किया जाएगा। और इसके बारे में पूछा जा रहा है किस चीज को शामिल किया गया है, तो उपयुक्त सभी बेसबॉल, सॉफ्टबॉल, लेक्रॉस एवं स्क्वैश और टी ट्वेंटी क्रिकेट के टी ट्वेंटी प्रारूप को भी इसमें शामिल कर लिया गया है। देखते हैं क्या है, ये आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन है, अभ्यास प्रश्न कल के लिए, ठीक है, अभ्यास प्रश्न आपके लिए कल के लिए दिया गया है ये।
इसका जवाब ज़रूर दीजिए। जो लोग देते हैं निश्चित तौर पर वो लोग बधाई के पात्र हैं, उनका मैं दिल से हृदय से धन्यवाद करता हूं कि आप लोग जवाब देते हैं और ऐसे ही जवाब दीजिए क्योंकि वो आपके मेमोरी में फिट हो जाता है लिख देने से, है ना। भले ही आप कहीं से देख के लिख रहे हो, आप देख के ही लिखिए, लेकिन वो आपके लॉन्ग टर्म मेमोरी के लिए बहुत सही, बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। ये सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से आप ये जो उत्सव वगैरह है देख लेंगे। बन्नी उत्सव कहाँ पे है, तो आंध्र प्रदेश में है। ये सारी चीज़ें, नदी उत्सव दिल्ली में मनाई गई है, नुआखाई त्यौहार जो है ओडिशा में, बसंत वैली फेस्टिवल जम्मू कश्मीर में, ये सारी की सारी फेस्टिवल जो है इंपॉर्टेंट है। हालांकि इतनी बार आपको रिवीजन करवा दिया जाएगा कि आपको याद हो जाएगा। पर्पल उत्सव अलग से मैंने लिखा है आपको, पर्पल उत्सव गोवा में है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा और भी जो उत्सव है उसको भी हम लोग किसी दिन अच्छे से डिस्कस कर लेंगे एग्जाम कैप्सूल के तहत। तो क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जो लोग पहली बार देख रहे हैं, कोई राय कोई सजेशन हो तो बिल्कुल आपका स्वागत है। खुले दिल से आप जो है कोई भी राय कोई सजेशन हमें दे सकते हैं। तो क्लास को आज हम यहीं पे विराम देंगे, मिलते हैं कल फिर से सुबह सवेरे साढ़े सात बजे आपसे मुलाकात होगी सबसे पहले। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और अपने और अपनों का ध्यान रखिए। खूब धुआं उड़ा के पढ़िए। फ्यूचर के लिए आपको ऑल द वेरी बेस्ट. चलिए धन्यवाद।